नमस्कार दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आई हूँ gajar ke roll की रेसिपी, जिसे आप घर पर बहुत ही इजी तरीके से एकदम सॉफ्ट मुलायम gajar ke roll बना के तैयार करेंगे। खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट और बढ़िया लगते हैं। गाजर का हलवा तो आपने कई बार खाया होगा, पर इसे ट्राई कीजिएगा बिल्कुल इजी तरीके से। और रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक कीजिएगा, हो सके तो मुझे कमेंट में बताइएगा कि कैसी लगी आज की हमारी रोल की रेसिपी। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे गाजर ले ली थी और ये 800 ग्राम गाजर है, एक किलो से थोड़ा सा कम है, और जिन्हें हमने छील लिया है। और छीलने के बाद इनके पीछे का हिस्सा भी मैंने हटा दिया था। तो इन्हें चाकू की सहायता से हम पीसेस में कट कर लेते हैं और इस तरह से इनके पीसेस कट कर लेंगे। तो सारी गाजर बस हमें इस तरह से पीसेस में कट कर लेना है। बहुत ही इजी तरीके से ये हल मतलब रोल बन के तैयार होंगे। तो बस मैंने गाजर को इस तरीके से कट कर लिया है और सारी गाजर काट के साइड रख लिया है। अब हम मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें डाल देंगे गाजर को और ग्राइंड करेंगे। तो हल्का सा दरदरा सा हमें इन्हें पीस के तैयार करना है, बहुत ज़्यादा महीन भी नहीं करना है, क्योंकि थोड़ा सा दरदरा सा फ्लेवर गाजर का अच्छा लगता है। आप चाहें तो इन्हें कद्दूकस भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और बस मैंने इस तरह से इसे दरदरा सा पीस कर तैयार कर लिया है। गाजर बहुत ही बढ़िया पिस गई है और गाजर का सीज़न चल भी रहा है और बहुत ही हेल्दी होती है गाजर। तो वैसे तो बच्चे वगैरह ऐसे गाजर नहीं खाते हैं सूखी, लेकिन आप उन्हें हलवा या मिठाई कुछ भी बना के देंगे या रोल तो वो ज़रूर खाएंगे। तो बस इसे बनाकर रख लीजिए आप। और इसमें हमने बहुत ज़्यादा घी नहीं डाला है, बस एक चम्मच हमने यहाँ पे कढ़ाई में घी डाल दिया है। और इसके बाद जो गाजर हमने ग्राइंड करके रखी थी उसे डाल दिया है। तो सारी गाजर हमने इस तरह से इस कढ़ाई में डाल दिया है। अब आप सोच रहे होंगे हम मावा का इस्तेमाल करेंगे या मिल्क पाउडर का इस्तेमाल करेंगे, तो हम कुछ भी नहीं डालेंगे। पहले हम इसे दो मिनट के लिए इस तरह से चला के भूंज लेंगे और बहुत ही इजी तरीके से हम आज रोल बनाएंगे। इसमें कोई फालतू का खर्च भी नहीं है। आप इसमें कभी भी बना के खा सकते हैं जब भी आपका मन करे। और जैसे तो सीज़न चल रहा है तो इनको तो बना के खाते ही रहना चाहिए। तो गाजर तो बहुत ही हेल्दी है। तो बस हमने इसमें चीनी डाली है आधे कप। गाजर हल्की मीठी होती है तो बहुत ज़्यादा चीनी का भी इस्तेमाल नहीं करना है इसमें। आधे कप चीनी पर्याप्त है हमारी। और बस हम इसे चलाते जा रहे हैं और चीनी को पिघलने देंगे। दो मिनट के लिए हम इस तरह से इसे चला रहे हैं।
बहुत ही टेस्टी आज हमारे रोल बनेंगे और खाने में एकदम स्वादिष्ट लगेंगे और इन्हें हम हल्का ठंडा ही खाएंगे। तो यहाँ पे अब देखें मैंने क्या किया है, ये दूध ले लिया था 1 कप और ये फुल क्रीम दूध है, मतलब अच्छे से गाढ़ा दूध है और इसे डाल दिया है। 1 कप दूध हमने इसमें डाला है। अब हम इसे पका लेंगे अच्छे से थिक होने तक। अगर आप दूध और डालना चाहते हैं तो 1 कप की जगह 2 कप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पर 1 कप ही में ही काफ़ी स्वादिष्ट और बढ़िया बन जाएंगे। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा दूध की भी ज़रूरत पड़ने वाली है। और अब हम इसे इस तरह से पका लेंगे। आप देखें जैसे जैसे ये दूध डालने के बाद इसका कलर जो है चेंज हो गया है। तो जब तक अच्छे सा कलर ना आ जाए तब तक हम इसे इस तरह से चलाते रहेंगे और पकाते रहेंगे जब तक कि ये अच्छे से पक ना जाए। अब ये देखें काफ़ी कंबाइंड हो रहा है, अच्छे से पका हुआ दिखने लगा है। तो बस धीमी आंच में 2 से 3 मिनट के लिए और हम इसे भूंज लेंगे ताकि कोई मतलब इसमें चा-, दूध वगैरह ना रहे या इसका गाजर का पानी ना रहे, पनीलापन ना रहे कहने को। अच्छे से भूंज लेंगे ताकि स्वादिष्ट रोल बनके तैयार हों। और जब ये भुन जाएगा ना तो आपको इसका कलर चेंज दिखेगा, अ, कलर अपने आप ही इसका चेंज दिखेगा। और हमने यहाँ पे हरी इलायची का पाउडर डाल दिया है। इलायची का पाउडर डालिए, इलायची से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इसमें। आप देखें हमने इसे कितना बढ़िया पका लिया है, अच्छे से ये भुंज के तैयार हो गया है। और इस तरह से हम दबा रहे हैं तो कोई दूध नहीं रह गया, कोई पानी चाशनी नहीं रह गई है। इस तरह से दबा के आप इसे चेक कर सकते हैं। तो गैस को अब हमें बंद कर देना है और इसे निकाल लेना है। ये रोल बनने के लिए परफेक्ट तैयार हो गया है। अब हम इसे थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। इस तरह से मैंने अच्छे से इसे ठंडा किया है ताकि ठंडा होने के बाद हम इसे हाथों से छू पाएँ। यहाँ पे मैंने प्लास्टिक सीट का इस्तेमाल किया है रोल को बनाने के लिए। आप बटर पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इजी तरीके से ये प्लास्टिक सीट मिल जाती है, घर में बहुत सारी आती हैं। तो बस मैंने इसलिए प्लास्टिक सीट का इस्तेमाल किया है। हल्का सा मैंने इसके ऊपर तेल लगा दिया है। अब देखें रोल बनाना भी कितना आसान है। अब ये जो गाजर का हलवा हमने मतलब बनाया है और बस हम इस तरह से इसे रोल करते हुए फैला देंगे इस तरीके से। कोई मेहनत नहीं है, कोई बिगड़ने का डर नहीं है कि ये बिगड़ेगा, कुछ भी नहीं होने वाला है और अच्छे से ये बन जाएगा।
और हाथों से अब हमें एक सा कर देना है, रोल का शेप दे देना है। मैंने थोड़ा सा इसे चपटा साइज के रोल का शेप दिया है, आप गोल भी दे सकते हैं। और बस इस तरह से इसे दबाते जाएंगे और प्लास्टिक सीट को इस तरह से करते जाएंगे ताकि ये अच्छे से रोल हो जाए। हाथों से ही सेट करना है, अच्छे से करते जाना है, बस सेट कर लेना है। और रोल को अब हमें रख देना है 25 से 30 मिनट के लिए फ्रिज में। आप फ्रीज़र में रखना चाहें तो सिर्फ 10 मिनट के लिए रख सकते हैं। और फ्रिज में हमने 20 से 25 मिनट के लिए रख दिया था और अच्छे से ये सेट हो गया है। आप इस मिठाई को ठंडा ठंडा खाइए, बहुत ही अच्छी लगेगी। और अगर ठंडी नहीं पसंद है या फिर सर्दी जुकाम है तो वो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप इसे थोड़ी देर के लिए बाहर रख दीजिए और फिर इसके बाद खाइए। तो अब हम इस रोल को काट लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे चाकू की मदद से इस तरह से इसके पीसेस कट करना शुरू कर दिए हैं और एकदम सॉफ्ट मुलायम है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली और ना कोई बिगड़ने का चांस है। और अब इसमें हमें बहुत ज़्यादा मतलब सजाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सिंपल से ये रोल हैं, कोई तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। और जब मैं इसे काट लूँगी तो मैं इसे सजा दूँगी बिल्कुल इजी तरीके से। इस तरह से रोल को उठाऊँगी और अगर थोड़ा सा लगे ज़रूरत है तो थोड़ा सा हाथों से इसे शेप दे दूँगी। और इसके ऊपर एक एक काजू रख सकते हैं, बादाम रख सकते हैं और roll mithai एकदम परफेक्ट सी बढ़िया सी बनके तैयार हो गई है। तो अगर रेसिपी पसंद आ जाए तो रेसिपी को लाइक कीजिएगा। और बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम है, मैं इसे तोड़ के दिखाऊंगी कितनी ज़्यादा ये टेस्टी बनी है। तो मिलेंगे इसी तरह की नई रेसिपी के साथ हम।